राहुल ने तंचकस पूछा मोधी सरकार का सबसे बहतरीन मंत्रा लाए कौन सा फिर बोले जूट और जुमलों का गोपिनी मंत्रा लाए कॉंग्रिस नेता राहुल गांधी केंद्र सरकार पर लगातार हमलवार रहे हैं हाल के दिनों में उन्होंने लगातार ट्वीट कर सरकार से सवाल किया है रविवार को उन्होंने ट्वीट किया कि भारत सरकार का सबसे कुशल मंत्रा लाए कौन सा है इसी ट्वीट में उन्होंने आगे लिखा कि जूट और फालतू नारे लगाने वाला गुप्त मंत्रा लए बताते चलें कि इससे पहले कॉंग्रिस की पूर्व अध्यक्ष राहुल गांधी ने शनिवार को कहा था कि कोरोना वाइरस महामारी में लगाए गए लॉक्डाउन से पैदा हुई आर्थिक तंगी से निपटने के लिए मंद्रेगा को मजबूती दी जानी चाहिए उन्होंने ग्रामिट इलाकों में मंद्रेगा से लोगों को मदद मिलने से चुड़ी खबरों का हवाला देते हुए कहा कि इस समय जनहित सबकी जिम्मदारी है। ने ट्वीट कर विरोध जताया था। राहुल गांधी ने ट्वीट किया था जीडिपी गिर रही है, बेरोजगारी बेतेहाशा बढ़ रही है, इधन की कीमत आसमान चू रही है। आखिर भाजबा कितने तरीके से भारत को लूटेगी। बताते चलें इससे पहले कॉंग्रेस नेता ने मांग की थी कि टीका करण केंदर के बिना ओनलाइन पंजी करण के जाने वाले देश के प्रत्येक नागरिकों को टीका लगाया जाना चाहिए। उन्हेंने कहा था कि जिनके पास इंटरनेट नहीं है उन्हें भी जीने का अधिकार है।